दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर बिहार में बवाल, पुलिस से भिड़े छात्र, रेलवे ट्रैक किया जाम। जी हां, रेलवे भर्ती बोर्ड की एनटीपीसी की परीक्षा के पैटर्न में बदलाव और रिजल्ट में धांधली का आरोप लगाते हुए परीक्षार्थियों का प्रदर्शन लगातार दूसरे दिन भी जारी रहा। बिहार के कई जिलों के रेलवे स्टेशन पर छात्रों ने जमकर बवाल किया। पटना, नालंदा, नवादा, आरा, हाजीपुर के अलावा उत्तर बिहार के भी कई रेलवे स्टेशन पर छात्रों ने प्रदर्शन किया। राजधानी पटना में तो मंगलवार की शाम पुलिस और छात्रों के बीच हिंसक झड़प हुई। दोनों ओर से पत्थरबाजी की गई। स्थिति को नियंत्रण करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले भी छोड़े। वहीं सीतामढ़ी में पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच हिंसक झड़प हुई। प्रदर्शनकारियों ने पुलिस पर जमकर पथराव किया। मोतिहारी, मधुबनी सहित कई रेलवे स्टेशनों पर व्यापक प्रदर्शन के कारण घंटों परिचालन बाधित रहा। सीतामढ़ी में पुलिस को देखते ही प्रदर्शनकारी भड़क गए। देखते ही देखते पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया गया। पुलिस ने भी बल प्रयोग किया, मगर प्रदर्शनकारियों की संख्या अधिक होने के कारण स्थिति गंभीर होने लगी। लगभग एक घंटे तक वहां पर अफरा तफरी का माहौल बना रहा। पुलिस ने भी लाठीचार्ज कर दिया। पथराव में डीएसपी समेत कई पुलिसकर्मी जख्मी हो गए। दर्जन भर से अधिक प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया है। अगली बड़ी खबर, रेलवे भर्ती परीक्षाओं को लेकर बवाल करने वालों को रेल मंत्रालय की चेतावनी, लग सकता है आजीवन प्रतिबंध। जी हां, रेलवे भर्ती परीक्षाओं को लेकर बवाल करने वाले अभ्यर्थियों के लिए रेल मंत्रालय ने चेतावनी जारी की है। रेल मंत्रालय रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थियों पर आजीवन प्रतिबंध लगाया जा सकता है। दरअसल रेलवे भर्ती बोर्ड ने उपद्रव करने वाले छात्रों को चेतावनी दी है कि गैर कानूनी गतिविधियों में लिप्त पाए जाने वाले उम्मीदवारों पर पुलिस कार्रवाई के साथ साथ उन्हें रेलवे की नौकरी हासिल करने से आजीवन प्रतिबंध लगाया जा सकता है। रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा जारी लेटर में इस बात का जिक्र है कि रेलवे की नौकरी के लिए इच्छुक उम्मीदवारों द्वारा रेलवे पटरियों पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, ट्रेनों के परिचालन को बाधित किया जा रहा है। ऐसे गैर कानूनी गतिविधियों में लोग संलिप्त हुए हैं। अगली बड़ी खबर, रेलवे ग्रुप डी भर्ती की सीबीटी दो चरणों में करने के विरोध में अभ्यर्थियों का हंगामा। जी हां, रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा ग्रुप डी भर्ती परीक्षा को लेकर पहले सूचना दी गई थी कि यह परीक्षा एक चरण में होगी, लेकिन बोर्ड ने इसे बदलकर दो चरणों में करने का ऐलान किया तो अभ्यर्थी भड़क उठे। ग्रुप डी भर्ती परीक्षा कार्यक्रम में संशोधन कर त्रिस्तरीय कर देने के विरोध एवं पटना में छात्रों पर हुए लाठीचार्ज के विरोध में मंगलवार को छात्रों ने भगवानपुर स्टेशन पर जमकर हंगामा किया।
ने
इससे करीब एक घंटे तक रेल परिचालन बाधित रहा। रेलवे के वरीय पदाधिकारी commandant Sonpur Srinivas Rao, RPF inspector Muzaffarpur, SDPO Sadar Raghav Dayal आदि पदाधिकारी पहुँचे और छात्रों को बातचीत कर हटाया। इसके अलावा बक्सर में भी छात्रों ने अपनी मांगों को लेकर मंगलवार को आंदोलन शुरू किया है। प्रतियोगी परीक्षाओं के उम्मीदवारों ने बक्सर रेलवे स्टेशन पर रेलवे ट्रैक को जाम करने साथ ही केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। अगली बड़ी खबर, आरआरबी एनटीपीसी छात्रों के समर्थन में आए पप्पू यादव, कहा जुल्मी सरकार को उखाड़ फेंकने की जरूरत। जी हां, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने आरआरबी एनटीपीसी छात्रों के आंदोलन का समर्थन किया है।
है।
जाप राष्ट्रीय अध्यक्ष ने देर रात राजेंद्र नगर टर्मिनल जाकर आंदोलन छात्रों से मुलाकात की। मुलाकात के बाद कहा कि सरकार को आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा को रद्द करना होगा। उन्होंने कहा कि इस परीक्षा में जमकर धांधली हुई है। केंद्र व राज्य सरकार को लाखों छात्रों के भविष्य के साथ खेलने का कोई अधिकार नहीं है। छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने वाली सरकार की नींद देश के नौजवान उड़ा देंगे। पप्पू यादव ने छात्रों पर लाठीचार्ज की निंदा करते हुए कहा कि जन अधिकार पार्टी इस आंदोलन में छात्रों के साथ है। आंदोलनकारी छात्र जो भी निर्णय करेंगे पार्टी उसका समर्थन करेगी। अगली बड़ी खबर, रेलवे परीक्षा में अनियमितता का विरोध कर रहे छात्रों के समर्थन में उतरे तेज प्रताप यादव। जी हां, रेलवे भर्ती बोर्ड के एनटीपीसी रिजल्ट और ग्रुप डी की परीक्षा में धांधली को लेकर छात्रों का आंदोलन मंगलवार को दूसरे दिन भी जारी रहा।
दव।
नालंदा और नवादा जिले में छात्र बड़ी संख्या में रेल पटरियों पर जमा हो गए। सुबह से सैकड़ों की संख्या में छात्र बिहार शरीफ रेलवे स्टेशन पर पहुंचे और रेल ट्रैक को जाम कर दिया।
जिया।
जिसे लेकर मुख्य विपक्षी दल राजद की ओर से तेज प्रताप यादव ने ट्वीट करके पुलिस कार्रवाई को निंदनीय बताया है। उन्होंने कहा कि रिजल्ट में धांधली का आरोप लगाकर प्रदर्शन कर रहे आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थियों के साथ पुलिसिया बर्बरता की घोर निंदा करता हूं। सरकार तमाम समस्याओं से अवगत है, अतएव हम चाहते हैं कि एनटीपीसी अभ्यर्थियों की पीड़ा को जल्द ठीक किया जाए, अन्यथा नौजवानों की क्रांतिकारी जन सैलाब को रोकना मुश्किल होगा। अगली बड़ी खबर, रेलवे की एनटीपीसी परीक्षा में धांधली को लेकर प्रदर्शन कर रहे छात्रों और कोचिंग संस्थानों पर होगा एफआईआर। जी हां, रेलवे भर्ती बोर्ड के एनटीपीसी रिजल्ट और ग्रुप डी की परीक्षा में धांधली का आरोप लगा बिहार के विभिन्न जिलों में अभ्यर्थियों का आंदोलन दूसरे दिन भी जारी रहा।
आर।
इस कड़ी में आंदोलन का असर मंगलवार को बिहार शरीफ, आरा, नवादा, बक्सर, मुजफ्फरपुर समेत कई जिलों में देखने को मिल रहा है। तो इसी बीच अभ्यर्थियों के विरोध प्रदर्शन को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल पटना के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह का बड़ा बयान सामने आया है। पटना डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने खान सर और उनके कोचिंग समेत कई कोचिंग संस्थानों पर एफआईआर दर्ज करने की बात कही है। साथ ही उन्होंने कहा कि जो भी छात्रों को आक्रोशित करेगा उस पर कार्रवाई होगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले तेईस नए कोरोना मरीज, पटना से दो सौ नवासी केस, मल्टी ऑर्गन फेल होने से एम्स में तीन महिलाओं की मौत। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना के तेईस नए संक्रमित मिले हैं। वहीं बिहार में संक्रमण की दर अब एक दशमलव संतावन प्रतिशत हो गई है। वहीं राज्य में अब कुल एक्टिव मामले चौदह हजार सात सौ इकहत्तर हो गई है। नए संक्रमण में बिहार देश में बीसवें स्थान पर है। वहीं आपको बता दें कि बिहार में पटना में एम्स में भर्ती तीन संक्रमितों की मौत हुई है, जिसमें सभी महिलाएं हैं। मौत का कारण कोरोना से शरीर के मल्टी ऑर्गन का फेल होना बताया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार पुलिस के 16 अधिकारियों व जवानों को मिला राष्ट्रपति पुलिस पदक, 26 जनवरी यानी आज होंगे सम्मानित। जी हाँ, बिहार पुलिस के 16 अधिकारियों व जवानों को विशिष्ट और सराहनीय सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला है। एडीजी सुशील मान सिंह खोपड़े और एडीजी सुनील कुमार को विशिष्ट सेवा पदक मिला है। वहीं मुजफ्फरपुर के झपाहा स्थित सीआरपीएफ के रेंज डीआईजी विमल कुमार बिष्ट को राष्ट्रपति पदक मिला है। गणतंत्र दिवस यानी आज 26 जनवरी के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इन पुलिसकर्मियों को सम्मानित करेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड कक्षा 11 में नामांकन की लास्ट डेट 30 जनवरी तक बढ़ी। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना ने इंटरमीडिएट परीक्षा 2021-23 के तहत कक्षा ग्यारहवीं में एडमिशन की आखिरी तारीख एक बार फिर से बढ़ा दी है। अब अभ्यर्थी 30 जनवरी 2022 तक अपना नामांकन करा सकते हैं। इससे पहले बिहार बोर्ड ने एडमिशन लेने से चूके अभ्यर्थियों के लिए 10 जनवरी तक आवेदन का मौका दिया था। इससे पहले बीएसबी इंटर एडमिशन की लास्ट डेट 27 दिसंबर 2021 थी। अगली बड़ी खबर, बिहार में अगले बहत्तर घंटे बारिश के आसार नहीं, जानिए कब से और बढ़ जाएगी ठंड। जी हाँ, बिहार में अगले बहत्तर घंटे तक बारिश के आसार नहीं है, मौसम शुष्क रहेगा। हालांकि अधिकतर इलाके में आसमान साफ होने की वजह से रात के तापमान में कमी और दिन के तापमान में गिरावट दर्ज हो सकती है। दरअसल समूचे प्रदेश में पछुआ और उत्तर पश्चिमी हवा चलना शुरू हो गया है। आईएमडी के मुताबिक न्यूनतम तापमान में अगले तीन दिन में तीन से पाँच डिग्री की कमी आने का पूर्वानुमान है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक 28 तारीख से एक बार फिर बर्फीली ठंडक के लिए हवा चलने से तापमान नीचे आएगा। इसकी वजह से एक बार फिर प्रदेश के कई इलाकों में कोल्ड डे की स्थिति बन सकती है। अगली बड़ी खबर, 28 जनवरी को बिहार बंद का ऐलान, छात्रों के समर्थन में छात्र संगठनों ने किया आह्वान। जी हाँ, छात्रों के समर्थन में अब छात्र संगठन सामने आए हैं। छात्र संगठनों ने आगामी 28 जनवरी को बिहार बंद का ऐलान किया है।
छात्र संगठन आयसा एनोस ने बिहार बंद का आह्वान किया है। वहीं इससे पूर्व 26 जनवरी यानी आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगा मार्च निकाले जाने का भी ऐलान किया है। आरआरबी और एनटीपीसी की परीक्षा के रिजल्ट में धांधली के खिलाफ आयसा व नौजवान संगठन इंकलाबी नौजवान सभा छात्र संगठन अब छात्रों के साथ खड़ा हो गया है। आंदोलनरत अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज, मुकदमा व गिरफ्तारी के खिलाफ छात्र युवा आंदोलन के समर्थन में छात्र संगठनों ने आगामी 28 जनवरी को बिहार बंद का आह्वान किया है। अगली बड़ी खबर, इंटर परीक्षा के एडमिट कार्ड में गड़बड़ी होने या गुम होने पर भी एग्जाम की अनुमति, जाने शर्तें। जी हाँ, बिहार बोर्ड एक फरवरी से इंटर की परीक्षा का आयोजन करने जा रहा है। इंटरमीडिएट की वार्षिक परीक्षा 14 फरवरी तक चलने वाली है। इस परीक्षा के लिए बोर्ड ने सभी तैयारियां पूरी कर ली है। परीक्षा में बोर्ड ने एक तरफ जहां परीक्षार्थियों को जूता मोजा पहनकर आने की अनुमति दे दी है, वहीं वैसे परीक्षार्थियों को भी घबराने की जरूरत नहीं है जिनके एडमिट कार्ड में कुछ गड़बड़ी हो गई है। बोर्ड ने वैसे परीक्षार्थियों के लिए इंतजाम किए हैं। जी हाँ, वैसे परीक्षार्थी जिनके प्रवेश पत्र में फोटो की त्रुटि हो गई है उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति दी गई है। जिन स्टूडेंट के एडमिट कार्ड के फोटो में अगर गड़बड़ी हो या किसी अन्य की तस्वीर छपी हो तो छात्रों को पहचान पत्र के साथ परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। छात्र Aadhaar card, PAN card, voter ID, passport, driving licence अथवा फोटो युक्त बैंक का पासबुक लेकर परीक्षा केंद्र पर आए। इसके साथ ही पहचान पत्र की छाया प्रति राजपत्रित अधिकारी से सत्यापित कर परीक्षा केंद्र पर जमा कराना होगा। अगली बड़ी खबर, जेडीयू ने जारी की उम्मीदवारों की लिस्ट, उत्तर प्रदेश में 20 नामों की लिस्ट जारी। जी हां, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में 26 सीटों पर उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर चुके जनता दल यूनाइटेड ने कल 20 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अनूप सिंह पटेल ने 20 उम्मीदवारों की सूची जारी की है। केंद्रीय नेतृत्व से सहमति मिलने के बाद इन उम्मीदवारों के नाम की सूची जारी की गई है। इनमें से ज्यादातर विधानसभा सीटें ऐसी है जहां बीजेपी के सिटिंग कैंडिडेट हैं। अगली बड़ी खबर, सरकार ने किया पद्म पुरस्कारों का ऐलान। सीडीएस जनरल बिपिन रावत और कल्याण सिंह को मरणोपरांत पद्म विभूषण। जी हां, केंद्र सरकार ने गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर मंगलवार को पद्म पुरस्कारों का ऐलान किया है। विमान हादसे में शहीद हुए सीडीएस जनरल बिपिन रावत और भाजपा के दिवंगत नेता कल्याण सिंह को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा गुलाम नबी आजाद, विक्टर बनर्जी, गुरमीत बावा, बुद्धदेव भट्टाचार्य, नटराजन चंद्रशेखरन, कृष्ण एल्ला, सुचित्रा एल्ला, माधुरी जाफरी, देवेंद्र झाझरिया, राशिद खान, राजीव महर्षि, सत्य नडेला, सुंदर पिचाई, साइरस पूनावाला, संजय राजाराम, प्रतिभा रे, स्वामी सच्चिदानंद और विशिष्ट त्रिपाठी को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि रेलवे एनटीपीसी का रिवाइज रिजल्ट आना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।